हलो आसटो मैं हूं रभी तो आप लोगों ने वीडियो देखा गाड़ी श्टार्ट नहीं हो रही है गाड़ी हो चुकी अखराब इस में चेक एंजिनी की लाइट भी आ रही है और देख रहे हैं और श्टार्ट नहीं हो रही है दुकान तक आते-ाते यानु ने केनिक के पा और क्या गलती आपको नहीं करनी है तो जैसे आप लोग ने देखा स्टार्ट नहीं हो रही है गाड़ी तो काफी बड़ी प्रॉबलम आगी है इसमें और एक छोटी सी मिस्टेक के कारण और कितना पैसा लगा है इसमें पूरा आपको बताएंगे एंड में और इसकी जो टंकी है आप लोगों पता होगा मैंने बताया भी था कि इसकी टंकी भी फूट चुपी है यहां से टूटी है हम लोगों ने एमतील बगएरा से जोड दिया था लेकर फिर भी इसमें डीजल गिर रहा है तो उसको भी जोडेंगे तो यहां पर इस सेंस स्केंज में आएगा कि इसमें क्या फॉल्ट है तो यहां वो सेंस रहते हैं यहांसे वो कि स्कैрийन करते हैं तो इसकें करने समंगों समझें आईगो यह चलते-चलते बंद हो रही है और दुकान तक लाते-लाते पल्कृणी बंद हो चुग है और यहां याविशन करन ठाह analytics क कि यहां पर निस्ट री स्केन कर रहे हुँ हैं कि तो यहां पर बिगोश फैंसर रहते हैं यहनी कि कट आउट बगर रहते हैं स्काइब लिए वीट vendor प्रबॉलम आ इंजक्टर जादतर खराब होते हैं, तो एक इंजक्टर ही खराब हो चुके हैं, जैसा कि आप लोग ने पिछली वीडियो में भी अब उसके बाद फिल चेक करेंगे उसमें, कौन कितने इंजक्टर खराब हुए हैं, लेकिन चेक करने के बाद पता चला था कि ये चार इंजक्टर इसके खराब हो चुके हैं, यानि चलते चलते, वो खराब हुए हैं एक ही रीजन, गलत डीजल डलवाने से, गलत डीजल डल पैटल नहीं डालते हैं तो स्टार्ट नहीं होती है तो इसके चार इंजेक्टर खोलेंगे और इनके निव की कोस्ट तो काफी ज्यादा है चत्य सजार के पड़ रहे थी निव लेकिन हम लोग ने सोचा कि इनी को रिपेर करवाते हैं तो मिस्त्री इनको खोलेंगे पर उनके बाद इनकी रिपेरिंग होगी तो उसके बाद पूरा बिल भी दिखाएंगे आपको और टंकी बगएरा भी इसकी खुलनी है वो भी होना है ठीक और उसी दुकान पर खड़ी हुई है गाड़ी जहां पहले भी वो गाड़ी ठीक कराई थी क्योंकि उसमें भी यही सेम प्रवलम थी तो आप फ्यूल अच् यहां पर इंजक्टर खुल चुके है चार लगते हैं इसमें इंजक्टर तो यह रिपेर होंगे और हम लोगा उने खोला यानि कि मिस्त्री ने खोला तो यहां पर यह परचे भी निकली हुई है यानि कि जो इसमें लगी थी जिसमें पता चलता है कि यहां गाड़ी का भी सब कुछ भी नहीं खुला था यानि यह तूट जाते हैं अगर खोलते हैं तो जब भी पुरान ले तो यह भी चेक कर लें तो इसमें कुछ इनफ्रमेंशन दी गई है गाड़ी के बारे में बाकी ज्यादा इसमें और कुछ नहीं है तो अब यह चेक होंगे कि कितने खराब हैं तो यहां पर यह मसीने लेगा हुए है तो यहां पर सारे इंजक्टर चेक होते हैं जैसे कि बस बगैरा और भी ट्रक इसके चारों खराब निकले हैं तो इसके चारों रिपेर होंगे हैं तो साथ में गाड़ी की सर्विसभी होगी और इसका जुफा एलlot इप टूट चुका है यहां से जाली से और आधां तो गिरी गया और इसकी जो टंकी है वो भी रेपेर होगी तो यहां पर टंकी भी खोल रहे हैं मिस्तरी क्यों भी काफी फ्यूल गिर जाता है इससे तो यहां पर फ्यूल निकाल दिया है टंकी से क्योंकि इसके जो इंजक्टर खरा हुए है फ्यूल यहीं खरा फ्यूल के कारण तो इसको जो पूरा फ्यूल निकाल दिया, इसमें दूसरा फ्यूल डालेंगे, पेटल फर्म से लाएंगे, क्योंकि इसी फ्यूल में कुछ मिला हुआ है, जिससे इंजक्टर खरा हुए है, क्योंकि एक ही दिन में ये सारी प्रोबलम आई है, उसके पहले गाड़े में कुछ भी कमी नहीं थी, और यहां पर ट्रांस्पोर्ट नगर में ये दुकान है, और भी गाड़ी खड़े हुए है, जिसमें काम हो रहा है, आधे ट्रेक बगएरा, बस बगएरा में यहां पर काम होता है, तो यह है, वाइल फिल्डर, जो की महंदरा का है, ओरिजनल, आप महंद का भी औरिजनल रहता है, तो बस का भी आप डलवा सकते हैं, यहां पर आप इसकी प्राइस भी देख सकते हैं, क्योंकि जब भी इंजेक्टर बनते हैं, तो टंकी का फ्यूल भी निकलता है, और डीजल फिल्टर भी चैंज होता है, और इसकी सर्विस होनी थी, तो हम लोग महिंद्रा का भी डलवा सकते हैं, और बस का भी डलवा सकते हैं, दोनों ही औरिजनल रहते हैं, तो गाड़ी में काम चली रहा है, यह है एर फिल्टर, जो कि यह बार-बार खराब नहीं होता है, सिर्फ इसमें हवा लग जाती है, यानि कि जो पंचर वाले रहते हैं, जो यहां पर यह टंकी बन चुकी है, यहां पर बेल्डिंग नहीं हुए, यह रांगा का तार होता है, जो इसमें रखा हुआ है, यहां पर तूटी थी टंकी, तो रांगा का तार इसमें लगा दिया है, यानि कि बेल्डिंग जैसा ही हो जाता है, यहां पर आपको दिख रहा ह तो अभी तक कुछ भी प्रोब्लम नहीं आई यह वहां से तो इसको भी फिट करेंगे अब तो तीन इंजक्टर रेपेर हो चुके हैं एक इंजक्टर हो रहा है तो जल्दी हो जाएगा तो यहां पर चार हो चुके हैं तो कुछ ऐसे दिखते हैं रेपेर होने के बाद इसकी यहां पर आपको दिख आओ यह वाला पार्ट यह चैंज होता है अंधर तक और बाकिसकी जो बॉड़ी रहती है वो सेमी रहती है नहीं वो चैंज नहीं होती है थोड़ी-थोड़ी बारिस भी आ गई है तो निकलने के बाद इनको खिट करेंगे अब तो आब इनको खिट क मिलावट होती है उस वज़े से खराब हो जाते हैं इंजेक्टर और आपको बायो पेटल पम से भी नहीं डालवाना है जिन पर दो चारू के सस्ता मिलता है अच्छे पेटल पम से डालवाना है आपको ड्रीजल क्योंकि पूरा इलेक्ट्रोनक इंजिन है जिस वज़े से खरा तो यहां पर आप यह बिल देख सकते हैं अपनको इंजेक्टर के लिग है यानि कि रिपेर के खाली लगे है 16,000 रुपे और इसकें के 500 रुपे और यह डीजर फिल्टर है 400 रुपे और फिल्टर 290 रुपे यहां पर 17,690 रुपे हैं यानि कि यह इंजेक्टर बगएरा के हैं और दूसरे मिस्तिरियर जो लगे थे जिनने टंकी बगएरा खोली है तंकी का रिपेरिंग तो वो अलग है और जिनने इंजेक्टर खोले हैं तो वो अलग है और एक तारीक को यह करवाया था तो आप है यहीं जल्दी खराब होती है यानि गलत फ्यूल ही कि बजए से यह खराब हुए है और इंजक्टर ऐसे रहते हैं कि एक बार खराब हो गए तो गाड़ी की जो आबाज है वो भी चली जाती है क्योंकि अभी 19-20 का फरक लग रहा है फिर भी काफी ठीक रिपियर हो चुकी है लेकर 19-20 का फरक है और गाड़ी भी थोड़ी हिलने लगती है लेकिन फिर भी ठीक आ गया है और नियू ले दे तो 36,000 रुपे की नियू आने थे तो यह पूरा विल है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में